कि दोस्तों यह मारो इसबार बैरात वोटंन का है वोट कि यहां से इसको फिप अमने कर है चाहिए से इंपुट लेंगा इन्वाटर और लाइन इनका बोडर तक जाएगा बोड दी था इसे बाद में इन्पुट नहीं से दे सके है कि इस तरीके से आपको भी करना हो और फिर यह पंखे से लाइट होते हुए पंखे में जाएगा पंखे से फिर एक इन डारेक्ट सीधे चले जाएगा उस साइड में पूजिस साइड में पंखे के लिए एक तारम निकाल लेंगे इसको अच्छे साप करके तोड़के जो इस्ट्रा बड़ी हुए इसको तोड़ना होगा तोड़कर के साप कर लेंगे फिर उसके बाद वारिंग करेंगे पिर यह हमने पोजिस साइड में एक पंटी हमने इधार लगाया हुआ है यहां पी भी एक वलब लगेगा और एक ब यह आई रिक बड़ में लगाया हुए एक रूलर चलाने केलिए हमने इसका कनेशन किया हुआ है फिर उसके बाद तो हमने इसका धरा पुजिस साइड में पोलिए लगाया हुए की बाह़ा लगाया है disco такого यहां लगालेंगे और इसका पूरा कनेक्शन आपको देखना होगा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें यह है हमारा दूसरा कमरा और हमने देखी यह 8x8 का बोर्ड है यहां पर हमने एक अच्छे से स्कूर के सारे कसा हुआ है यहां पर लगेगा अब देख शीडिक उपर होल बना हुआ है तार यहां से जाते होए चला जाएगा बोर्ड पंखे में इसका कनेक्शन आपको देखना होगा देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अच्छे से हील को टाइट किया हुए जिससे के बाद में कभी निकले ना अगर आपको इसका वाइक का होल नहीं मिल न आा तो इसमें प्रेशर्ण से आप इसका होलselा कर सकते हो हमने इससी तरीक एसका होलता किया हुआ है आँ यह हमने जुग आड बनाया था सवीडिपर जड़ करके OUR फंट के चानीज भी रजी से नहीं आखको कियलlight से स्कूल करके कसना होगा जो पंखे में फंटी लगी हुई है